हालो मैं फ्रेंड नमस्ते और प्यारभर सलाम इस वीडियो में आपको उताने वाला हूँ यह आइसोमेट्रिक पाइप ड्राइंग के बारे में टेंपलेट कैसे बैंट करेंगे और इसका डारेक्शन कैसे देखेंगे यह तीन चार ड्राइंग है देख सकते हैं यह चारों ड लागा हुआ है और इसमें किस तरीका से डारेक्शन देखेंगे और इसका टेंपलेट कैसे बैंड करेंगे यह आज हम देखेंगे चलिए शुरू करते हैं तो फ्रेंड देख सकते हैं यहां पर यह जो लाइन है इसका यहां पर एक 3D व्यू भी दिया गया है तो काफी आस इस तरीका से डेखना यहां पर दिया गया है कि स्टरिकास देखना है कॉनसा कॉंट नॉर्थ है कांसा लगार। देख सकते हैं यह जो इस तरीका में घ्ञा ह्ना फेल्याइगे लिन दोखेंगे और फाम इस्टोफ बीच में तो बरनो यह एय जी होता है तो यह आप डाउन में गया है यह सब जो लाइन है नर्थ साउथ वेस्ट इस्ट में देखने के लिए ऐसे इस तरीका से 3D भीव में देता है तो फ्रेंड इसमें सबसे पहले जानना जरूरी होता है कि यह कितना इंच का लाइन है कौन सा मेटल है कैसे हम जानेंगे यह सबसे ज़्यादा जरूरी होता है आपको इसको थोड़ा हम जूम कर लेते हैं तो फ्रेंड यह देख सकते हैं कि जैसे यह पाइप का नंबर यहां पर एक नंबर में देखना यहां एक नंबर में कि यह कौन सा पाइप है कितना इंच का पाइप है वहां पर दिखा देगा आपको यहाँ पर जो elbow लगा है उसको हम 3 नमर में देखेंगे यहाँ पर कुछे लगा हुआ जो भी चीज है तो वहाँ 11 नमर में देखेंगे यहाँ पर जो elbow लगा है वो 2 नमर में देखेंगे तो इसी तरीका से हम यहाँ पर देखेंगे material list में यह एक नमर हो गया है और यहां पर pipe और type लिखा गया है, और one लिखा गया है और यहां पर dn100 pn10 लिखा गया है, डchaeis 100 के मतलब हो गया 4 इंच का लाइन, यह आपको ध्यान देना है, इसमें mm में लिखा गया है, pipe का जो mm सी, इन ऐमेम मे का जो mm में in को, id dimension होता है, id के बीचों सी थो Dñ Idiandad दाया वो इसमें साज लिखा गया है का, दि— autres और यहां पर देख रहे हैं और यहां पर कोड लिखा गया है तो यहां कोड जो है आप Google में सर्च करेंगे तो' कौण मेटल है आपको पता चल जाएगा यह जो कोड आपको बिल्कुल आसानी से मिल जाएगा गूगल में सर्च मारेंगे तो इसी तरीका से मेटल देखेंगे यहां पर दो नंबर में आप रहेंगि आपको छです यहां पर भी के बनाना है उसीतर त्यर्थ से आपको अलग डिगरी में कट नियुक्त व you नों यहां चार नमर में भी एकट-ए नाइनटीड़ी आंपे लिखा गया है यहां पर और इसका दाइमेंसा यहां पे नहीं arkadaşlar 4-1 पाइप के लिए सपोर्ट लगाना रोडिस üçवे डॉट है और आपिいます यहां पे देख सकते हैं ट्रेसेट् रायका तरीका डॉट रहेगा तो एसा रहेगा और इस तरीका से डॉट-डॉट रहेगा और तो यहां पर आपको किया जाएगा तो यहां पर आप देखेंगे तो कट का निशान दिया हुआ रहेगा तो इसमें जो है, एक भी कहीं पर भी cut नहीं दिया गया है, इसमें कहीं भी field weld नहीं रखना है, लेकिन आप अगर रखना चाहते हैं तो रख सकते हैं, कहीं पर एक joint gehört field weld आप रख सकते हैं, लेकिन यहां द्रो जोएट का सिम्बल रहता है घ्रेड़ अगर रहेगा तो उसमें खिसे तरीका का यह राउंड नहीं रहाएगा सिभा आप बिल्कुल सीधा लाइन है तो फ्रेड़ घ्रेड़ जैसे लिखा गया उसी तरीका से यहां पर देखेंगे और यहां पर यहां पर यह जो सिंबल देख रहा है यह यहां पर 12 नंबर में देख लेंगे कि क्या चीज दे रहा है तो यहां पर देख सकते हैं 12 नंबर में पाइप सपोर्ट है कुछ इस तरीका का कोई नंबर है आप देख लेंगे से मेटल है यहां पर उट्रभ लगा हुआ है और यहां पर इसका जो रहता है यहां पर डाउन साइड में दिया गया है इसको हम पांच नमर में देखेंगे और यह फ्लैंच जो है किस तरीका का फ्लैंच है वह भी देख लेंगे यह जो है WNRF फ्लाइंच नहीं है जो एक आता है लेप जॉइन्ट फ्लाइंच आता है और यहाँ पर एक वाल्व लग रहा है जिसका 2 नमर में देखेंगे यहांपijn पे स्स 시んな कहरें इस थरीका से 1 क्लात सिंसे 5 के लाइग लाइन खीच करके उपर में खेंज यह रिटीसर यह पाइप आने के पड़ आयाँ इडेन्ब यह दोनों फ्लैंच का मैं्ट्रियल लिष्ट a पर चिल नमडर में में किस तरीका का फ्लेंच यहां रहे हैं कि यहांनि कि यह उसका पैक साथ नोड़ा हुआ रहता है और ڈकलो फ्लेंच रहे गा तो दुन सेल रहता है उस तरीका का फ्लांच लगेगा प्लाढ़ करिसमर में इसने प्लाइगा लिखा गया यह अगर इसका दालेंगे आपको हैं यहां इसने लिखने आपको कहों लेंघार जो लिखने लोस्ते हैं प्लिखने सकता है तो यहां पर देख सकते हैं कि यह जो जा रहा है यहां पर इसका डिरेक्शन दे रहा है है इस्ट से डाउन तो इस तरीका से हम यह टेंपलेट लेंगे और यह लाइन दराए इस्ट से इस तरीका से डाउन करना इस तरीका से जाके डाउन रहेगा यहां पर जो एलबो इस तरीका से बन रहा है यह अपके तरफ तो यहां पर साट डिगरी का ऐसा एलबो रहेगा और यह इस तरीका से डाउन में रहेगा देख सकते हैं इस तरीका से डाउन में रहेगा और यहां पे जो यह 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 य जा रहा है और इसके बाद यहां पर एक और रोलिंग दे दिया गया है यहां पर इसका जो रोलिंग दिया गया है इस्ट से नर्थ के तरफ रोलिंग दिया गया है यहां पर जो रोलिंग देख रहा है इसका इस्ट से नर्थ के तरफ रोलिंग दे रहा है तो यहां पर यह जो रोलिंग हो गया यहां पर इस तरीका से रोलिंग में रहेगा और यहां पर होने के बाद यहां का डिरेक्शन दे रहा है वेस्ट के तरफ आपको यहां पर बेंड करना है यहां करना है तर visão करना है और इसका डिरेक्शन दे रहा है इस्ट से नौर्थ के तरस रोलिंग इसा नर्थ के तरफ लोलिंग से ऐसे क करने इस सब्सक्राइब करना है ईस्ट आया और नोर्थ में रोल होगया देख सकते हैं ईस तरह का इसका यह पर नार्थ période रोल हो गया इस टाकेर के नौर्थ में रोलिंग हुआ डाउन हुआ और यहां साट टिग्री में डाउन हुआ नीचे यहां पर यह लाइन डाउन हुआ डाउन होकर करके यहां से यह आगे के तरफ से हम रोलिंग देखेंगे यह यहां से अप हो रहा है वेस्ट से अप तो यह से नर्थ की तरफ यह नोगए और सकती है तो इसी तरीका से इसका collectors करना है देख सकते हैं इस तरीका से रहेँगा दुसरा और एक मैं सकते करके दिखा दे रहा हूं यह लाइन का तो फ्रेंड ये वीडियो कैसा लगा come सकर A और लाइक करिए और हमारे वीडियो को अपने दोस्त के साथ सेर करिए और हमारे ये चैनल को सब्सक्राइब करिए इस तरीका का नीचे लाल बटन होगा उसे आप दबा लिजिए ताकि आगे आने वाला वीडियो आपको मिलता रहे